नमस्कार, मैं अभिषेक कौशिक। nitish kumar को लेकर पूरा मीडिया जगत में चर्चा चल रहा है और चर्चा है कि नीतीश जी भकुआ गए। हमारे बगल में बैठे हुए हैं एडी न्यूज इंडिया के प्रधान संपादक अमन सांडिल्य सर। इनको भी देखकर आपको लग रहा होगा कि नीतीश जी का प्रभाव इनके ऊपर भी पड़ गया है, ये एकदम हन भकुआए हुए हैं। हाँ सर, भकुआ कहे गए?
हमारे बिहार के मुख्यमंत्री भकुआए हुए हैं तो क्या कीजिएगा। एक बात बताएं, जब ये पहली बार मुख्यमंत्री बने थे तो हम राजा बाजार से पैदल गांधी मैदान गए थे,
काहे?
शपथ ग्रहण लिए थे गांधी मैदान में ना, कसम से बता रहे हैं, इतना क्रेज था।
इतना क्रेज था।
सत्ता परिवर्तन हुआ था और नीतीश जी के लिए जो जन समुदाय उमड़ा था गांधी मैदान में देखने लायक था।
आज विश्वसनीयता पर प्रश्न चिन्ह है।
समय है और भगवान श्री कृष्ण ने कहा है कि ये तो समय चक्र चलते रहता है, जो कभी शीर्ष पर है वो नीचे आएगा, जो नीचे है वो ऊपर जाएगा। समय चक्र का प्रभाव है। और नीतीश जी का भकुआना आज की जो परिस्थिति है बिहार की, जदयू में आपसी जो खींचातानी है चरम पर है। वो नीति देखिए, nitish kumar जी की आदत दबाव की राजनीति करने वाली नहीं रही है। वो स्वतंत्र होकर के और खुल खुल करके बैटिंग करते हैं। वो इस स्थिति में होते ही नहीं है कि कोई उनको सलाह दे तब वो कोई डिसीजन ले। सलाह देने वाले को भी बर्दाश्त नहीं करते हैं। आज स्थिति यह है कि पार्टी में दो विचारधाराओं की लड़ाई जदयू में है, दो ग्रुप, गुटबाजी कहिए उसको, गुटबाजी। जदयू की विचारधारा क्या है? उसकी कोई विचारधारा नहीं है, एक समाजवादी पृष्ठभूमि कह सकते हैं, चूँकि चूँकि नहीं जनता दल से बना है, जनता दल का ही ये परिवर्तित रूप है।
अपॉर्चुनिस्ट
राष्ट्रीय जनता दल हो, जदयू हो, ये सब जनता दल से ही निकले हुई निकली हुई पार्टियां हैं ना। तो एक समाजवादी पृष्ठभूमि कह सकते हैं, लेकिन जिस समाजवाद को लेकर आज़ादी के बाद बहुत सारी पार्टियां बनी या समाजवाद के जो पुरोधा थे, अब हैं कहाँ?
डाइवर्टिंग नहीं होंगे, बैठे वहीं भकुआयल हैं सो पर।
हाँ, अब हैं नहीं। अब भकुआने का जो कारण है, भकुआने का जो कारण है, लगातार कुछ कुछ ऐसी घटनाएं हो गई हैं ना कि अब इनको समझ में नहीं आ रहा है कि पटिया कैसे संभालें।
हाँ, पटिया में।
हो का गया है कि समाने की जरूरत।
बताते हैं आपको, बताते हैं। पहली बात की जदयू का एक धड़ा, एक हिस्सा नहीं चाहता कि आरजेडी के साथ रहें, प्रो बीजेपी है वो।
अच्छा, हम्म, अच्छा,
जदयू का एक हिस्सा आरजेडी के साथ कंफर्ट महसूस कर रहा है, तो डिवीजन तो यहाँ हो गया।
हम्म, हम्म, हम्म,
चलिए, दूसरा कि नीतीश बाबू का जो हर शाम में नीतीश बाबू भूंजा फाँकते हैं, अब इधर फाँकते हैं कि नहीं पता नहीं, लेकिन एक परंपरा की शुरुआत किए थे अपने मुख्यमंत्री आवास पर कि भूंजा पार्टी शाम में हमेशा होता था। उनके भूंजा पार्टी में कौन-कौन लोग रहते थे पता है आपको?
सब लोग को पता है भैया, अब नाम ले लेंगे छूट जाएंगे, वो नाराज हो जाएंगे ना, छूट जाएंगे वो नाराज हो जाएंगे ना,
श्रवण कुमार जी हो गए, मैंने जो भी है, नीरज जी हो गए, हैं? <laughs> नहीं नहीं, वो समझ लेंगे कि मेरा भी नाम उसमें A B C D X Y Z जो भी है, है ना।
हाँ, इसलिए नाम नहीं ले, किसी की प्राथमिकता नहीं। हाँ, देखिए भाई, भूंजा पार्टी में रहने वाले लोग अपने आप को बिहार की राजनीति में बड़ा श्रेष्ठ मान रहे हैं, क्योंकि वह मुख्यमंत्री के करीब रह रहे हैं।
आ,
अगर किसी का नाम छूट जाएगा तो उनकरो भकुए भूका जी।
नहीं, देखिए, मुख्यमंत्री जी, मुख्यमंत्री जी के करीब ललन सिंह जी भी हैं, बहुत करीब हैं,
हालांकि वो भूंजा पार्टी में नहीं रहता, नहीं है, वो नीतीश के अपन पैरेलल समझ रहे।
लेकिन वो भूंजा पार्टी में नहीं रहते हैं, है ना। अब विडम अब विडंबना देखिए कि इसी भूंजा पार्टी का एक मंत्री अशोक चौधरी जी और राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह जी के बीच में वाक युद्ध चरम पर पहुंच गया वो मुख्यमंत्री की उपस्थिति में। हाँ, मुख्यमंत्री जी भकुआया हुआ चेहरा लेकर के धीरे से कल से निकल गए। होशियार आदमी है वो तो निकल गए। तो अभी बर-, अच्छा, कुछ कुछ घटनाएं आप नीतीश मुख्यमंत्री जी का आप देखे होंगे, कैसे अपने अशोक चौधरी जी के कंधे पर अपना सर रख करके प्रेम प्रदर्शित करना, ठीक है।
इसीलिए ना अशोक चौधरी को लगने लगा कि अरे nitish kumar जी तो हमारे इतने करीबी हैं, आई ललन जी कौन है, राष्ट्रीय अध्यक्ष नाम के। ऐसे भी जदयू में राष्ट्रीय अध्यक्ष जो बनता है ना, उसको हमेशा संकट अनुभव करना चाहिए। यह राष्ट्र, हम माफ़ करिएगा, हम बार बार राष्ट्रीय जनता दल ले, नाम ले रहे हैं, जदयू का जनता दल यूनाइटेड का जो राष्ट्रीय अध्यक्ष होता है उनको हमेशा संकट का डर, यानी संकट रहता है उनके मन, उनको, उनका आभास रहता है कि मेरे ऊपर संकट है। यह इतिहास है जदयू का। आप उठा के देख लीजिए सभी राष्ट्र, राष्ट्रीय अध्यक्षों के साथ क्या-क्या हुआ। और हम कई बार इस हमारे पिछले वीडियो में इस बात की हमने चर्चा किया है कि अगले बार nitish kumar जब पलटी मारेंगे, पलटी मारने वाले हैं, पूरा सिम्टम दिख रहा है, पूरे पॉलिटिकल जो है स्ट्रीट में ये चर्चा हो रही है, पूरे, पूरे पॉलिटिकल पंडित एनालिसिस कर रहे हैं। तो किसका बलि पड़ेगा?
पृष्ठभूमि में पीछे जाइए, जब भारतीय जनता पार्टी को छोड़कर, एनडीए को छोड़कर nitish kumar लालू जी के साथ जब गए थे पंद्रह में, तो प्रशांत किशोर बहुत बड़ा पद दिया गया था, nitish kumar के बेटा मान लिया गया था। और प्रशांत किशोर भी वही जो आज जन सुराज चला रहे हैं और बड़ा रणनीतिकार जिनके रूप में उनको ख्याति प्राप्त है, तो संहार हुआ उनका, पॉलिटिकल संहार। बहुत कोशिश किया गया हैंग टू डेथ किल करने का। वो दूसरी बात है कि वो पॉलिटिकल बुझ बुझने वाले अपने खुद बड़ा खिलाड़ी हैं, अपने आप को संभाल लिए। अब चलिए, अब फिर आ गए इधर भाजपा में, तो कौन आए? आरसीपीसी। तो आरसीपीसी मुखर होकर राष्ट्रीय जनता दल के खिलाफ में आए और एकदम नीतीश जी के करीबी संगठन को भी खड़ा करने में बहुत एड़ी चोटी लगाए। जाति के कुर्मी तो लगा कि अरे भाई nitish kumar भी तो हमरे जतिया के, अब हम ही उतरा असली उत्तराधिकारी। अब पार्टी के शीर्ष पर बैठा दिया गया। क्या हुआ? जब पलटी फिर मारे तो किसका संहार हुआ? अब पलटी फिर मार रहे हैं तो राष्ट्रीय स्तर के जो नेता हैं शीर्ष पर, और उनके दिमाग में भी यह भ्रम हो गया है कि nitish kumar हमरे सबसे नज़दीक है। बिहार के नहीं पूरे देश के लोग जानते हैं कि nitish kumar और ललन जी के बीच में कितना गहरा संबंध है, रिश्ता है। तो nitish kumar ललन जी को भ्रम होना लाजमी भी है, लेकिन अब पलटी मार रहे हैं तो किसी का ना किसी का बलि होना है, संहार होना है। ललन जी हम समझ रहे हैं, लग रहा है कि इनको बलि का बकरा बनाया जाएगा। और ऐसे भी nitish kumar जी के लिए कहा जाता है, ऐसा कोई नहीं सगा जिसको नीतीश जी ने नहीं ठगा। आप इतिहास जॉर्ज फर्नांडिस से लेकर शरद यादव से लेकर जितने नाम अभी हम गिना रहे हैं, ये सब के सब ठगे हुए, ठगाए हुए लोग हैं। तो ये सब कारण है। कल है हम हमारी बातचीत के जदयू के बड़ी बड़ा नेता से हुआ कि इनके जो सांसद है ना, उसमें दस सांसद, सोलह में दस सांसद यह कह रहा है कि या तो आप एनडीए के साथ चलिए और नहीं तो हम लोग अब चल दिए क्योंकि हमारी लड़ाई राजद के खिलाफ है, हुई है। और उनका जब टिकट, देखिए पॉलिटिक्स में लोग कुर्ता पैजामा पहन के धोवा धोवा के इतना मेहनत करता है, काहे के लिए जी? मंत्री या विधायक बनेगा ना। अब विधायक के मंत्री बनने पर उनका संकट हो जाए तो nitish kumar के जी के थोबड़वा देख के रहेगा, वो जने मने होगा उन्हें ना जाएगा। आज की राजनीति सिद्धांत की राजनीति नहीं है, अवसर की राजनीति है। जिसको जहां अवसर सध रहा है, और भारतीय जनता पार्टी उन दसों सांसदों को कह रहा है ना कि हम तुम्हारा सेटिंग डेटिंग करेंगे, जहां संभव होगा वहां टिकट देंगे, जहां संभव होगा किसी को राज्यसभा भेजना राज्यसभा भेजेंगे, जहां भी संभव होगा किसी और पार्टी में घुसा के उसके सिंबल से लोकसभा भेजना, लड़ाई लड़ाना, चुना, चुनाव लड़ाना, वो भी करेंगे। भारतीय जनता पार्टी अपना जाल फेंकी हुई है, एकदम वैसे ही जैसे मछली पकड़ने के लिए मछुआरा फेंकता है। विधायक दल बदल का भी कानून इन पर प्रभावशाली नहीं रहेगा, इसलिए नहीं रहेगा क्योंकि जब छोटा यूनिट रहता है ना, तो अरे चिराग जी के साथ क्या हुआ है, छः गो संसदवे था, पांच गो उन्हें चल गया, खत्म कहानी। अगर यही चिराग जी के पास सौ सांसद रहता तो टूट जाता क्या? किसी की मजाल थी भी? nitish kumar जी के पास अभी स्थिति ऐसा है कि पार्टी टूट जाएगी, पार्टी का सिंबल पर उनको खतरा हो जाएगा। अब ये सारे इतने प्रेशर में हैं इन सारी बातों को लेकर कि बेचारे भकुआए हुए हैं। नहीं, हमको ही नहीं समझ में आ रहा है कि आप काहे भकुआए हुए हैं।
बिहार की स्थिति और दुर्गति देख करके, ठीक है।
सुन लीजिए, इतना संवेदनशीलता लोकतंत्र के चौथा स्तंभ में है कि जब प्रदेश संकट में पड़ता है, उसकी राजनीतिक अस्थिरता होती है, तो लोकतंत्र का और जनमानस के असली प्रहरी पत्रकारिता भी चिंतित हो जाती है, उसमें भी चिंता है।
<laughs>
ऐसा मत समझिए कि खाली हम लोग एनालिसिस कर रहे हैं, हमें कहीं ना कहीं राजनीतिक अस्थिरता को लेकर, सामाजिक सरोकार को लेकर और जनहित के मुद्दों को लेकर हम बहुत संवेदनशील रहते हैं। हम का मतलब पूरे पत्रकारिता जगत।
आज के इस परिचर्चा में इतना ही। अभी आप कौशिक जी को सुन रहे थे। nitish kumar जी की जो मनः स्थिति है वो मनः स्थिति बहुत अच्छी नहीं है, थोड़ा कंफ्यूज्ड लग रहे हैं। जब भी पत्रकार या कोई अन्य उनसे बात करने का प्रयास करता है तो उनकी बातों से ये पता चलता है कि कन्फ्यूजन ज़्यादा है।
पार्टी की स्थिति खराब है या उनका स्वास्थ्य सही नहीं है, पता नहीं। ईश्वर करें उन्हें लंबी आयु भगवान प्रदान करें, लंबे समय तक बिहार की सेवा, समाज की सेवा करते रहें। लेकिन अभी वर्तमान में जो स्थिति उनकी है, ऐसा लगता है कि उनके ऊपर में बहुत भारी दबाव है, जैसे चारों तरफ से उन्हें दबाया जा रहा हो, उन्हें परेशान किया जा रहा हो। अगर ऐसा है भी तो जाहिर सी बात है ये प्रेशर पार्टी के तरफ से हो सकता है या आरजेडी के तरफ से हो सकता है। बाकी की समीक्षा विश्लेषण आप स्वयं कर सकते हैं।